हाय, मैं हूं नम्रता बुंदेला और आप देख रहे हैं MP News TV। आज हम बात करेंगे गिरती हुई GDP ग्रोथ रेट। जी हां, आप सभी जानते हैं कि कोरोना वायरस लॉकडाउन के कारण कितना बड़ा झटका देश को लगा है, क्योंकि GDP ग्रोथ रेट जो है, विकास दर है, वो लगातार गिर गई है हमारे देश की। और जब ये आंकड़े जारी हुए तो सभी को चिंता में इसने डाल दिया है। क्यों ये GDP ग्रोथ रेट लेवल क्यों इतना कम हुआ है, ये तो सभी जानते हैं, क्योंकि कोरोना वायरस का जो संक्रमण है वो लगातार जब फैल रहा था तब देश को लॉकडाउन किया गया। अब देश को लॉकडाउन किया गया तो सभी कुछ पूरी तरह से बंद हो गया, यानी कि देश की जितनी भी इनकम थी, देश में जितने भी बिजनेस थे, कंपनीज थी, फैक्ट्रीज थी, ट्रेन, एयरलाइंस, सब कुछ पूरी तरह से बंद हो गया और जितने भी इनकम के जो भी सोर्सेज थे सब कुछ बंद हो गए। और उसका असर ये हुआ कि ये जो GDP ग्रोथ रेट है वो पूरी तरह से नीचे आ गया। 23.9% की ये गिरावट दर्ज की गई है, यानी कि करीब आप 24% इसे मान सकते हैं। बड़ी बात यहाँ पर ये नहीं है कि ये लेवल इतनी नीचे आया है, क्योंकि ये तो पहले से ही सभी को अनुमान था कि नीचे आएगा ही, GDP ग्रोथ रेट कम होगी ही, लेकिन जो अनुमान लगाया गया था वो 18% तक का था। सभी ने ये माना था कि अब जब GDP ग्रोथ रेट नीचे आएगी तो वो केवल 18% ही हो सकती है, लेकिन जब ये आंकड़े जारी हुए तो उसका आंकड़ा रहा 23.9% और इस आंकड़े ने सभी को चौंका दिया है। हालांकि कई दिनों से जो बेरोजगारी है वो हमारे देश पर हावी होती नजर आ रही है। आप देख ही रहे होंगे कि हर कुछ दिनों में, कुछ महीनों में, कुछ सालों में बेरोजगारी का मुद्दा हर बार सामने आता है। खास तौर से जब भी देश में इलेक्शंस आते हैं तब बेरोजगारी का मुद्दा सामने आ ही जाता है। और इस वक्त मध्य प्रदेश के नज़ारे तो आप देख ही रहे होंगे सोशल मीडिया पर कि युवा जो हैं बेरोजगारी को लेकर अब सड़कों पर उतर गए हैं, प्रदर्शन कर रहे हैं और अब तो प्रदर्शन बड़े रूप भी ले चुके हैं, हजारों की तादाद में युवा सड़कों पर उतर चुके हैं। हालांकि जो GDP ग्रोथ रेट है वो क्यों नीचे आया है, क्योंकि जब लॉकडाउन लगा ये तो सभी को पता है, लेकिन 18% की जगह ये आंकड़ा जब 24% पे पहुंचा तो इसने सबको चिंता में डाल दिया, क्योंकि ये 1996 से अब जाकर पहली बार इतनी बड़ी गिरावट दर्ज की गई है। इसके पहले इतने सालों में इतनी बड़ी गिरावट दर्ज नहीं की गई थी। 2008 और 9 में भी वैश्विक मंदी का एक बार दौर आया था, लेकिन उस दौरान भी भारत में GDP ग्रोथ रेट कम नहीं हुआ था। भारत की जो अर्थव्यवस्था थी वो पटरी पर ही थी, लेकिन अब तो बात पटरी से नीचे पहुंच गई है।
अब जो सारे देश में ये कोरोना वायरस तो पूरी दुनिया में फैला हुआ था, संक्रमण पूरी दुनिया में फैला हुआ था, तो जो दूसरे देशों की जो GDP ग्रोथ रेट थी वो भी गिरी है, काफ़ी ज़्यादा गिरी है। लेकिन बड़ी बात यहाँ पर यह है कि भारत की सबसे ज़्यादा ग्रोथ रेट गिरी है, विकास दर सबसे ज़्यादा कम हुई है और इसके कई सारे कारण सामने आ रहे हैं। पहले से ही बेरोजगारी का मुद्दा छाया हुआ था और जब GDP ग्रोथ रेट नीचे आई है तो अब ये जो समस्या है अब वो उभर कर सामने आ रही है। इसका सीधा-सीधा असर सभी वर्गों पर पड़ता है, चाहे हम गरीबों की बात करें, अमीरों की बात करें, खासतौर से जो लोग गरीबी रेखा से थोड़ा ऊपर आने की कोशिश कर रहे होते हैं। अब जब GDP ग्रोथ रेट गिरता है तो उन लोगों पर यानी कि मध्यम वर्गीय लोगों का पर इसका सबसे ज़्यादा असर पड़ता है और वो वापस गरीबी रेखा में पहुंच जाते हैं। अमीरों पर इसका असर इस तरह से पड़ता है क्योंकि उनके बिजनेस में जो इनकम है वो कम हो जाती है। अब इनकम कम होती है तो वो टैक्स देने में भी कमी करते हैं। जब टैक्स में कमी होती है तो सरकार की जो इनकम है वो भी कम हो जाती है। फिर सरकार जो है वो गरीबों के लिए योजनाएं बनाने में कमी कर देती है, वहाँ वो योजनाएं बनाने में पैसा नहीं लगा पाती है, योजनाएं नहीं बनती हैं तो उसका असर भी गरीबों पर पड़ता है। यानी कि ये जो सर्कल है वो पूरा चलता जाता है GDP ग्रोथ रेट पर। जब GDP ग्रोथ रेट नीचे आई तो पूरा ये जो सर्कल है उस पर इसका साफ-साफ असर पड़ गया है। माने इसका मतलब हर वर्ग पर इसका असर पड़ा ही है और देश की जो अर्थव्यवस्था है वो पटरी से अब नीचे आ चुकी है। पूरी दुनिया में ये गिरावट दर्ज की जा रही है, लेकिन भारत में बहुत ज़्यादा ये गिरावट है। अब जो इतने दिनों से आप जो बात सुनते आ रहे हैं कि आत्मनिर्भर भारत, आत्मनिर्भर भारत, वहाँ पर ये बात अब सोचने वाली है कि वाकई में अब आत्मनिर्भर भारत बनाने की बहुत ज़्यादा आवश्यकता यहाँ पर आन पड़ी है। क्यों? क्योंकि अब आपको अपने देश की अर्थव्यवस्था को पटरी पर लाने में सभी को थोड़ा-थोड़ा सहयोग करने की बहुत आवश्यकता हो गई है। आप कई दिनों से सुन रहे होंगे कि अपने देश की वस्तुएं ही खरीदिए, स्वदेशी वस्तुएं खरीदिए, ज़्यादा से ज़्यादा स्वदेशी वस्तुएं आप खरीदेंगे, देश का पैसा देश में रहेगा, अर्थव्यवस्था थोड़ी पटरी पर आ पाएगी और उसका सभी पर असर पड़ेगा, यानी कि लोगों को नौकरियां मिलेगी और जो लोग नौकरी में हैं पहले से ही, जिनके पास जॉब्स है, उन पर भी इसका सीधा असर पड़ रहा है, क्योंकि अब काफ़ी सारी जो कंपनीज हैं वो अपने वर्कर्स की छटनी कर रही है, कई लोगों को नौकरी से निकाला भी जा रहा है और इसका भी कारण यही है GDP ग्रोथ रेट का कम होना, विकास दर का कम होना। GDP ग्रोथ रेट आप जानते ही हैं कि इसका साफ असर यही है, साफ शब्दों में मतलब यही है कि कौन सा देश किस रफ्तार से विकास कर रहा है।
या फिर विकास नहीं कर रहा है, उसका अंदाज़ा GDP ग्रोथ रेट से ही आप लगा सकते हैं। यानी कि अब भारत की जो अर्थव्यवस्था है वो बेहद कमज़ोर होती यहाँ पर नज़र आ रही है और अब आपको बहुत ज़्यादा आवश्यकता है कि आप स्वदेशी वस्तुएं ही खरीदें, क्योंकि तभी आप अपने देश को बचा पाएंगे, देश की अर्थव्यवस्था को पटरी पर ला पाएंगे और आत्मनिर्भर भारत आप पूरी तरह से बना पाएंगे। तभी आप गरीबों को भी सही कर पाएंगे, अमीरों का लेवल भी सही हो पाएगा, हमारे देश की सरकार का लेवल भी सही हो पाएगा। सरकार योजनाएं बनाएगी जिसका सीधा फायदा गरीबों को यहाँ पर मिल पाएगा और हमारा देश फिर से पहले की तरह मुस्कुराएगा। नमस्कार।
एमपी की नब्ज, एमपी का हाल, मध्य प्रदेश की हर खबर MP News TV के साथ। लगातार खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube channel MP news TV. Latest updates के लिए बेल आइकन दबाना जरा भी ना भूलें।